हैं Rahu पे। Rahu Rahu और केतु दो Chhaya Grah हैं, ये दोनों वर्चुअल पॉइंट्स हैं, ठीक है। ये दोनों जब पैदा होते हैं जब र, र, जो सोलर इक्लिप्स है, जो चंद्रमा का जो घूमता है और जब सूर्य घूमता है, उन दोनों जगह के जो पॉइंट्स इंटरसेक्ट होते हैं, ऊपर का जो पॉइंट इंटरसेक्ट होता है और नीचे का जो पॉइंट इंटरसेक्ट होता है, वो दो पॉइंट जो इंटरसेक्ट होते हैं वो दो Chhaya Grah क्रिएट करते हैं, that is Rahu and Ketu. और एक कहानी के माध्यम से ये समझा जा सकता है कि जब समुद्र मंथन हुआ था, समुद्र मंथन में जो अमृत निकला था, अमृत का भगवान श्री विष्णु ने मेनका के द्वारा देवताओं में बांटा था। जब भगवान श्री विष्णु ने मेनका के रूप में देवताओं की एक पंक्ति बनाई और राक्षसों की एक पंक्ति बनाई, तो उसमें एक राक्षस उठ के देवताओं की पंक्ति में आ गया था ग्रहण करने के लिए, जो क्या बोलते हैं, जो अमृत निकला था, अमृत को ग्रहण करने के लिए उसमें ग्रहण कर लिया था उसने अमृत।
स्वरभानु, अमृत, अमृत,
तब सूर्य चंद्रमा ने खड़ा होकर आइडेंटिफाई किया था कि ये राक्षस है, जिस पर भगवान श्री विष्णु ने मेनका का रूप उतार के अपना विष्णु धारण किया और उसका गला काटा था। जो ऊपर का धड़ था वो Rahu बन गया, जो नीचे का बॉडी था वो केतु बन गया।
Rahu,
अब जब से Rahu, जब से तब से ऐसा माना गया कि सूर्य चंद्रमा को ग्रहण जो लगता है वो Rahu उसको ग्रहण लगाता है, सूर्य चंद्रमा, क्योंकि सूर्य चंद्रमा ने आइडेंटिफाई किया था और उसने ऑब्जेक्ट किया था। ये एक कहानी ऐसी बनी रहती है। दूसरे एंगल से Rahu और चंद्रमा एक दोनों, Rahu और केतु दोनों Chhaya Grah हैं, दोनों का कोई वर्चुअल, दोनों का वर्चुअल ग्रह है ये, दोनों का कोई स्थायी अस्तित्व नहीं है सौरमंडल में। और Rahu जो है शनि वर्ग का माना जाता है, केतु जो है मंगल वर्ग का माना जाता है। दोनों ही दुख और कष्ट के कारक ग्रह माने गए हैं। दोनों को द्वारपाल माना गया है, दोनों क्रूर ग्रह माने गए हैं, दोनों वायु तत्व के ग्रह माने गए हैं और दोनों लोहा, लोहा शनि का भी धातु था, तो दोनों ही लोहे धातु इनका माना गया है। दोनों जो है शूद्र ग्रह माने गए हैं और चर राशि के ग्रह माने गए, तामसिक ग्रह माने गए हैं दोनों के दोनों। Rahu केतु को एक ही माना जैसे तत्व मिले गए हैं, क्योंकि दोनों ही एक ही बॉडी है, एक का धर अलग हो गया, दूसरे का बॉडी नीचे का पार्ट अलग हो गया, तो इसलिए दोनों के तत्व ऑलमोस्ट एक ही जैसे माने गए, दोनों का इंपैक्ट भी ऑलमोस्ट एक ही जैसा माना गया। हाउएवर हाउएवर जो Rahu है वो स्प्रेड करता है, चीजों को फैलाता है Rahu, और केतु जो है किसी चीज को एक्सपोनेंशियली ग्रो करता है, एक्सपोनेंशियल ग्रो करता है। Rahu किसी चीज को स्प्रेड करता है, जैसे कोरोना, वो एक्सपोनेंशियली ग्रो नहीं हुई है, वो स्प्रेड हुई है, वो स्प्रेड हुई है। जैसे हमारी मेडिटेशन की स्किल वो एक्सपोनेंशियली ग्रो होती है,
केतु।
वो फैलती नहीं है, वो ध्यान एकत्रित होता हुआ ऐसे की तरफ बढ़ जाता है। Rahu जो है ध्यान को फैला देता है। दुनिया में ध्यान का फैलना materialistic वस्तु है, Rahu देता है। केतु और Rahu में यह है कि Rahu बाहर की तरफ भागता है तो केतु अंदर की तरफ जाता है। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है दोनों में। केतु दिल से सोचता है, Rahu दिमाग से सोचता है। Rahu शैतान है इसलिए क्योंकि वो दिमाग का उपयोग बहुत करता है, और केतु बहुत धार्मिक है, या ऐसा बोलूंगा मैं बहुत ज्यादा, आ, बहुत ज्यादा मेडिटेटिव है, because वो दिल से बात करता है, दिल से कनेक्टेड है, वो
स्पिरिचुअल है सर।
स्पिरिचुअल है, स्पिरिचुअल है, ठीक।
हम्म हम्म।
लेकिन दोनों ग्रह कष्टदायी हैं, दुख के ग्रह हैं, दोनों द्वारपाल के रूप में माने गए हैं, दोनों ही पुरुष ग्रह माने गए हैं, दोनों ही पुरुष ग्रह माने गए हैं। और Rahu का जो कलर है वो नीला रंग माना गया, गहरा नीला कलर माना गया, तो केतु का जो है चित, चित्रा कलर, मतलब black white, black white colour जो है, chess type, it's like a chess, that is Ketu. जिस, जिस राशि, दोनों की कोई अपनी स्थायी राशि नहीं है, दोनों की कोई स्थायी राशि नहीं है, बट जिस राशि में ये बैठ गए जाके वो राशि पे कब्जा कर लेते हैं। वो ये बोलते हैं यहाँ का दादा मैं हूं। Rahu, Rahu को जो माना गया, कई बुक्स में ऐसा लिखा गया, कईयों में नहीं लिखा गया, बट जहां जो ऐसा लिखा गया हम लेके चलेंगे। Rahu को जो है कन्या राशि Rahu की स्वामी राशि मानी गई है, कन्या राशि, और जो Rahu का स्वयं का राशि होगा उसका उल्टा केतु होगा। Ketu goes exact opposite to Rahu. अगर Rahu की कन्या है तो कन्या के अपोजिट जो राशि आएगी वो मीन आएगी, तो जो केतु की हुई मीन। Rahu की मूल त्रिकोण, Rahu की मूल त्रिकोण राशि कुंभ होती है, तो केतु की मूल त्रिकोण राशि सिंह होगी, क्योंकि अपोजिट जाता है एग्जैक्टली। Rahu की उच्च राशि वृषभ कई जगह पे माना जाता है, कई जगह पे मिथुन माना गया है, तो हम दोनों लेंगे। दो नंबर तीन नंबर Rahu की उच्च राशि मानी गई, तो केतु की उच्च राशि वृश्चिक और, और कौन सी आएगी? तीन का उल्टा
नाइन Sagittarius धनु।
अब धनु राशि, धनु राशि केतु की उच्च की राशि मानी जाएगी। जो केतु की उच्च की होगी वो Rahu की नीच की हो जाएगी। केतु वृश्चिक उच्च का है, धनु उच्च का, तो Rahu वृश्चिक और धनु में नीच का हो जाएगा। Rahu वृषभ और मिथुन में उच्च का, तो केतु वृषभ और मिथुन में नीच का हो जाएगा, उसका उल्टा हो जाएगा। जिस जगह पे भी rahu ketu बैठते हैं, जिस जगह पे भी rahu ketu बैठते हैं, उस जगह का जो लॉर्ड है, राशि लॉर्ड, वो उसका उसमें कब्जा लेते हैं, वो वो कब्जा लेते हैं कि ये घर पे मैं बैठ गया तो ये घर का पूरा कंट्रोल मेरा। और कोई प्लेनेट के साथ बैठ गया तो प्लेनेट को भी वो कब्जा लेगा कि इसके प्लेनेट के गुण भी मैं दूंगा अपने हिसाब से, उसे भी कब्जा लेगा। और rahu ketu को किसने देख लिया, दृष्टि संबंध बन गया, उसे भी कब्जा लेगा कि ये भी मेरा। तो rahu ketu जहां बैठे, जिसके साथ बैठे और जो उसे देखे, तीनों पे मेरा कंट्रोल। इसलिए आज की दुनिया Rahu के अंतर्गत है। जितनी भी इंटरनेट सेवाएं, जितनी भी वायरलेस कम्युनिकेशंस, जहाज, हवाई जहाज, उड़नछू, illusion, these are illusions actually. Anything which create illusion is Rahu. Okay, हम सबने बहुत सारी वो देखी है, रामायण और महाभारत टाइप हमने सबने सीरियल देखे बहुत। इसमें राक्षस परिवर्ती आता थी जिसके अंदर इल्यूजन होता था, एक के दस बन गए, दस के बीस बन गए, उड़ गए, इधर भाग गए, उधर भाग गए, हम सबने देखी है। कुछ कुछ का कुछ कुछ का कुछ बन जाता था। Illusion Rahu. Anything which create illusion is Rahu. ड्रामेबाज, ठीक, Rahu को डिनोट करता है। Rahu ketu दोनों धुआं है, दोनों धुआं है, दोनों विजिबल नहीं है। But Rahu create lot of illusion और Ketu create lot of insights. मंगल तत्व का है, मंगल मंग, मंगल वर्ग के माना गया ना केतु, मंगल की हाईएस्ट लेवल केतु, ध्यान मुद्रा की हाईएस्ट लेवल केतु। सबसे बड़ा भगवान श्री राम का भक्त कौन?
हनुमान जी।
हनुमान जी की उच्च श्रेणी की भक्ति केतु।
ठीक, हमारे पूर्वज क्या बोलते हैं उसे हम,
पितर।
पितृ।
एंसेस्टर्स को पितृ, Rahu, Rahu
पितृ। हम्म।
Rahu है।
हमारे पितृ, पितृ दोष Rahu बनाता है, पितृ दोष Rahu से बनता है। लाल किताब में कुछ और मेथड है, जिनको लाल किताब है कंफ्यूज मत होना, बट प्योरली वैदिक के अंदर पितृ दोष Rahu बनाता है। Rahu हमारी प्रारब्ध है, पितरों का आशीर्वाद हमारे अपने कर्म से हमें मिला, क्योंकि पितृ तो एंसेस्टर्स थे ना, तो हमने जैसा अपने एंसेस्टर्स के साथ किया था वैसा हमारा डिजाइन में हमारे कर्म आए थे, उसका आशीर्वाद हमें वैसे पीछे से आया। तो Rahu की कंडीशन हमारे पितरों का आशीर्वाद हमें लेके आ रही है, और जहाँ Rahu बैठा है वो हमारी देनदारी है, वो हमारी देनदारी है।
एक बार रिपीट कर दीजिए सेंटेंस को कि पितरों से हमें मिल रहा है और Rahu देनदारी।
जहाँ भी Rahu बैठा होगा वो हमारी कार्मिक है,
ओके।
वहाँ से जितना हम कनेक्ट करके उस भाव के कार्य को करते चलेंगे उतना Rahu हमारा कंट्रोल में रहेगा।
ओके।
Rahu क्योंकि प्रारब्ध है, हमारे कर्माज है, हमारे एंसेस्टर्स हैं, Rahu हमारे पितृ हैं, हमें अपनी डीड्स के रूप में मिले हैं। गुड डीड बैड डीड्स अलग बात है, बट डीड्स है, ठीक।
ओके। मतलब जिस हाउस में Rahu बैठा हो उसके, अ, कार्यकर्ता को हमें करना चाहिए तो Rahu अच्छा रहेगा।
उसके जो कारक हर जगह के अपने अपने जो मैंने कारक बताए थे भाव के, तो हर जगह पे कारक के अंदर मैंने इंसानी रूप बताया था किससे क्या कनेक्ट करता है।
घरों के होते हैं, हाँ, हाँ।
हाँ सर।
उस कारक को अगर हम जीवन में फॉलो करेंगे तो हमारे को Rahu की अपने बाई वर्च्यू ऑफ दैट अपने काम अपने आप होते जाएँगे Rahu के।
हाँ।
सर एक भाव को लेकर बताएँगे सर?
Rahu है सर,
एक भाव को लेकर बताएँगे सर? कोई
सर जैसे अ,
हाँ सर, अगर सेकंड हाउस में Rahu हो तो क्या करते हैं?
सेकंड हाउस में Rahu है मान लो, तो कुटुंब परिवार, व्यक्ति को कुटुंब परिवार के साथ कनेक्ट करके काम करेगा चाहिए, यानी कि उनके, उनके लिए, यानी कि उनके तरफ डिवोट होना चाहिए, कुटुंब परिवार की तरफ डोनेटेड रहे, क्योंकि कुटुंब परिवार व्यक्तिगत है ना, हर जगह व्यक्तिगत से करेगा तो कुटुंब परिवार व्यक्तिगत है, उसकी तरफ डिनोटेड है, उसकी तरफ डिवोटेड रहे, मतलब उसके उद्धार के लिए सोचे, उसके उद्धार के साथ काम करे, कनेक्टेड रहेगा।
हम्म, हम्म। हम्म। ओके। हम्म, हम्म। अच्छा।
जैसे फिफ्थ हाउस में है तो बेटे के साथ।
अब at the same time, at the same time दूसरे भाव में बैठा हुआ Rahu
hmm. हम्म।
परिवार में चालबाजी ना करें।
हम्म, क्योंकि Rahu सिखाएगा, Rahu डालेगा दिमाग में ट्रिक जो है ये सब चीजें, तो उसको समझते हुए इल्यूजन क्रिएट करेगा।
इल्यूजन क्रिएट करेगा ना, इल्यूजन क्रिएट करेगा।
राइट राइट राइट,
सर आप
हमारे मास्टर जी बोलते थे जैसा दिखता वैसा होता नहीं, और जैसा होता वैसा दिखता नहीं।
ओके। होता नहीं है, होता है वैसा दिखता नहीं है, बिल्कुल।
हाँ
सर आप बोल रहे थे ना सेकंड भाव में थर्ड भाव में Rahu का घर, मतलब Rahu का खुद का रहता है सेकंड भाव और थर्ड भाव।
हाँ, तो क्योंकि दो नंबर और तीन नंबर की राशि कालपुरुष की कुंडली में दूसरे भाव में और तीसरे भाव में जाती है, वहां पे Rahu बाय डिफॉल्ट उच्च का होता है, लेकिन Rahu, लेकिन Rahu अपनी कलाबाजी तो दिखाता है।
उच्च का होता है।
अच्छा थर्ड भाव में भी जाएगा तो भी वो अच्छा मतलब
हम्म।
अब यस, रिजल्ट अच्छे देगा तो तीसरे भाव में, तीसरे भाव का Rahu इंसान को बहुत ज्यादा आज के युग की चीजों से, आधुनिक चीजों से कनेक्ट करेगा।
रिजल्ट अच्छे नहीं देगा।
आज के युग की सबसे बड़ी चीज क्या है? इंटरनेट कम्युनिकेशन, मोबाइल नेटवर्क, ठीक है, सोशल मीडिया नेटवर्किंग, ठीक।
या सोशल मीडिया, हाँ।
हम्म।
At the same time Rahu जो है इंसान में भ्रम पैदा करेगा कि मेरे से तीस बार बड़ा तीस बार का कोई नहीं,
हम्म।
तो ये तो Rahu हर जगह पैदा करता है।
और आस पड़ोस के अंदर आस पड़ोस से डिस्कनेक्ट भी करवा देता है, क्योंकि तीसरा भाव पड़ोस है। ठीक, किसी भाव में बैठोगे,
Rahu अगर, Rahu अगर फोर्थ और या फिफ्थ में हो तो
अब तो सारे भाव आ जाएंगे, हम करेंगे बाद में।
दो तीन आ गए, इसलिए मैं चार पांच की बात की मैंने।
चौथे भाव में बैठेगा तो आप सोचो, चौथा भाव मानसिक, अपने आप जोड़ने की कोशिश करो ना। चौथा भाव मनस, चंद्रमा के घर में Rahu, इल्यूजन, इंसान दिमाग से परेशान रहेगा, घर के अंदर जब भी जाएगा तकलीफ पे रहेगा, डिप्रेशन बहुत जल्दी आएगा, मन विचलित रहेगा, मदर को तकलीफ हो सकती है,
हम्म। मदर से, मदर से रिलेशन खराब होंगे, हाँ। हाँ।
मन विचलित रहेगा। पांचवे में आ जाए, पांचवे में Rahu आ जाएगा तो पांचवा घर क्या है? बच्चों का पहला काम बच्चों की उत्पत्ति,
हम्म।
तकलीफ आएगी। अगर लेडीज है तो पक्का तकलीफ आएगी, आसानी से नहीं देगा, ऑपरेशन देगा, अबॉर्शन दे देगा, कुछ ऐसी तकलीफ दे देगा, ठीक, या और पेनफुल एक्टिविटीज दे देगा। दूसरा, इंसान क्रिएटिविटी और कुछ काल्पनिक चीजें, इमेजिनेशन में Rahu का बहुत बड़ा योगदान है, लेकिन इल्यूजन भी क्रिएट करेगा। इंसान को लगेगा कि मैं बहुत बड़ा कुछ कर लूंगा, जैसे स्पेकुलेशन गेम लगाएगा, सट्टाबाजी करेगा, हार जाएगा, इल्यूजन।
हम्म।
पांचवा हाउस, पांचवें हाउस में वो, आ, लव अफेयर होगा तो मेरे पूरे पचास पूरे, बाकी का मुझे पता नहीं। बोला ऐसा होता, मैं तो डिवोटेड हूँ, वही उसी से अफेक्शन नहीं करती तो मैं क्या करूं, मेरे तो पूरे हैं।
वो हिसाब
मतलब जिस भी घर में होगा उसके सिग्निफिकेंस को खराब करेगा वो, और हमें वहां सुधारने की कोशिश करनी होगी।
हमें सुधारना पड़ेगा, हमें सुधारना पड़ेगा।
ओके, नाइन्थ हाउस में होगा तो लक को डिस्टर्ब करेगा, तो हमें फिर लक को सही करने के लिए थोड़ा सा धार्मिक।
नाइन्थ हाउस और पांचवें हाउस में पितृदोष भी बनाता है Rahu,
अच्छा, नाइन्थ और फिफ्थ में
पितृदोष भी है, ठीक है।
सर अभी दोष आप बताएंगे ना, जैसे आप बोल रहे पितृ दोष, या अभी
सर जैसे आपने बोला कि
हाँ बताएंगे, बताएंगे, करेंगे, करेंगे, करेंगे।
आप बताएं तो सर अभी हाउसेस का ये भी बताएंगे ना जो आप अभी शॉर्टकट में बता रहे हैं।
सर ये तो आपने
हाउसेस कर चुके हम।
तो फर्स्ट हाउस सेकंड हाउस से सर रिलेट करने वाला।
हाँ वो काफी कुछ हम कर चुके हैं, बट आगे आगे जैसे करेंगे तो होते जाएंगे ये और, ठीक है।
जी
सर जैसे आपने बोला कि Rahu लास्ट जन्म का वो हमारा है, जैसे आपने बोला कि उसके कार्यकर्तृत्व करे, तो जैसे फिफ्थ का मतलब ये तो आपने बताया नेगेटिव होगा कि आ, उसको या तो लेडीज होगी तो उसको आ, बच्चे में प्रॉब्लम आएगी, तो उसके कार्यकर्तृत्व कैसे पकड़ने हैं?
Rahu
जैसे फिफ्थ का है तो टेंथ का है, उसको कैसे कैच करना है? टेंथ का है तो कर्म करे, व्यापार के रिलेटेड करे, ऐसे।
बिजनेस में, कार्य में जो भी एक्टिविटी हम कर रहे हैं उसके अंदर स्थिरता से, ईमानदारी से कार्य करें।
चालबाजी ना करे। हाँ,
हाँ ठीक है, बिजनेस में, प्रोफेशन में।
ओके। और फिफ्थ
फिफ्थ में अगर आता है तो अपने बच्चों से कनेक्ट करने की कोशिश करे। हर व्यक्ति करता है, लेकिन दूसरा स्पेकुलेशन गेन्स की तरफ ज्यादा रुझान जाता है, उस पर ध्यान दे, जबरदस्ती वो नहीं करना है।
हम्म। ठीक है, समझ गई। जैसे शक ना करे फिफ्थ में।
चलो आगे Rahu, आगे Rahu को बढ़ने दो, आगे बढ़ने दो Rahu को।
सर आपने क्या बोला है स्पिरिचुअल, क्या बोला फिफ्थ हाउस के Rahu का भी आपने कुछ बोला ना,
रा,
शेयर मार्केट के लिए।
वो वर्ड नहीं, वो दूसरा।
स्पेकुलेशन गेन, स्पेकुलेशन,
हाँ हाँ हाँ, इसका मतलब सर
सट्टेबाजी।
ये सट्टेबाजी,
हम्म।
ठीक। चलिए आगे बढ़ने दो Rahu को। Rahu जो है ड्रैगन हेड है, ठीक। Rahu मैनिपुलेशन है, Rahu पॉलिटिक्स है, highest level of manipulation politics. Rahu pure politics है, जिसका दसवें घर में Rahu है वो बहुत बड़ा पॉलिटिशियन है। Rahu एक ऐसा planet है जो समय के अनुसार अपने गुणों को चेंज करता है। उसमें राजसिक, सात्विक और तामसिक तीनों गुण आ सकते हैं। Rahu तीनों वर्ड में काम कर सकता है, राजसिक, तामसिक और सात्विक, अपने समय के अनुसार। Rahu, अरे मैडम करने दो, बढ़ने दो आगे,
समय मतलब कि बचपन ऐसे करके या फिर कभी भी? ओके ओके ओके।
क्वेश्चन लिखो।
हाँ।
Rahu जो है बड़ी से बड़ी सक्सेस है, बड़ी से बड़ी फेलियर है। एक दिन एक टाइम में ही उठा के जमीन से ऊंचाई पे आसमान पे ले जाएगा और उठा के ज-, आसमान से नीचे पटक देगा। Sudden rise, sudden gains, sudden fall, sudden debts Rahu. Rahu bad manifestation भी है, गुड मैनिफेस्टेशन भी है। Unexpected gains, unexpected troubles, Rahu. Intuition power, strong intuition, very strong, Ketu भी है, Rahu भी है। पुरानी डॉक्यूमेंट्स, पुराने टेक्सचर्स, Rahu. बीमारी, इलनेस, तकलीफ, कंफ्यूजन, फेलियर, ऑब्स्ट्रक्शन, लाइलाज बीमारी, miseries in life, double minded, अस्थिरता, सब Rahu है। Rahu foreign travel, foreign connection. Rahu competitor के ऊपर विजय, कंपटीशन में विजय। Rahu ऋण, रोग, शत्रु, Rahu. Rahu अगर अच्छा कर रहा है, योग कारक कैसे बनेगा Rahu? जब केंद्र त्रिकोण में, केंद्र त्रिकोण में, केंद्र त्रिकोण के स्वामी के साथ अगर कहीं बैठ जाए तो Rahu योग कारक planet बन जाता है, छप्पर फाड़ के देता है। Rahu शनि से ज्यादा देता है और जब लेता है तो शनि से ज्यादा लेता है। Rahu जिस planet के साथ बैठेगा उस planet के गुण ले लेगा सारे, जिसकी राशि में बैठेगा उसके गुण ले लेगा, और जो उसको देख रहा होगा उसके गुण ले लेगा और फिर अपने तरीके से उसके परिणाम देगा। Rahu, Rahu क्रिमिनल टेंडेंसीज है और नाइट के टाइम में criminal tendencies in night. Rahu, Rahu राक्षसी प्रवृत्ति, Rahu, Rahu डिस्ट्रक्टिव है, बट Rahu बड़ी स्ट्रांग नॉलेज है। Rahu के अंदर एक गहन विज्ञान छुपा हुआ है, गहन विज्ञान है, वो अपने आप में एक संसार है। Rahu, Rahu अपने आप में एक बहुत बड़ा संसार है। Rahu प्रॉस्पेरिटी है, at the same time Rahu poverty भी है।
Rahu की तीन नक्षत्र होते हैं, आर्द्रा, स्वाति और शतभिषा। Rahu के तीन नक्षत्र होते हैं। Rahu का जो दिन है वो शनिवार कहलाता है और पुरुष जाति का माना जाता है। ऐश, राख Rahu की, काली चीज, काली वस्तुएं Rahu की। लेड होता है, lead metal, lead metal, LED lead वाला लेड मेटल Rahu.
सर पेंसिल वाला जो होता है ब्लड।
इसका हाँ लेड होता है, एलईडी, एलईएडी लेड, जिसको कास्ट आयरन भी बोलते हैं, कास्टिंग भी बोलते हैं Rahu. जिसका साउथ वेस्ट स्ट्रांग नहीं हो रहा वो लेड का पैरामीटर साउथ वेस्ट में रख दें। Rahu एयर एलिमेंट है। Rahu की महादशा अठारह साल की है। Rahu माता सरस्वती को भी दर्शाता है और Rahu का जो दुर्गा माता को भी दर्शाता है। माता सरस्वती, दुर्गा माता Rahu की पावर है। और Rahu का रूलर जो कहलाता है सर्प, शेषनाग, भगवान विष्णु जिसके ऊपर अपने आसन में रहते हैं, शेषनाग। Rahu का बीज मंत्र ओम भ्रांग भींग भ्रोंग स राहवे नमः। और Rahu का जो वैदिक मंत्र है ओम एंग राहवे नमः। ये बीज मंत्र और वैदिक मंत्र आपको मिल जाएंगे। Rahu अगर अच्छा है, स्टॉक मार्केट एक इल्यूजन है। इफ परफॉर्मिंग गुड, वो व्यक्ति स्टॉक मार्केट में हमेशा जीतेगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट एक इल्यूजन है। Short term big gain illusion, anything which comes in short term is illusion. Celebrity status short term illusion, big gain पैसा बहुत है। Pilots, air hostess, short term big gain, पैसा बहुत है, इल्यूजन भी है। बहुत बड़ी पावर ऑफ मनी, जुए के अड्डे जितने होते हैं उस पर क्या बोलते हैं उसको, कैसीनो, ठीक है, या वो सट्टे बाजार वाला गेम जो होता है ना, वो जैसे आज इंडिया इंग्लैंड का मैच था उसमें सट्टा बाजार लगता है ना, क्या बोलते हैं उसको, ठीक, वो Rahu, Rahu is betting, correct, betting.
Betting betting. hmm.
Rahu is very diplomatic, highly diplomatic and administration. इसलिए दसवें घर का Rahu जिसका होता है उसके अंदर बाय डिफॉल्ट एक पॉलिटिशियन, पॉलिटिकल उसके अंदर भावना होती है और उसका इंटरेस्ट भी पॉलिटिक्स में बहुत होता है और वो बहुत हाईली डिप्लोमेटिक बंदा होता है। जिसके दसवें घर में Rahu बैठा वो देख लेना,
हम्म। सर मेरे बेटे के में है, वो प्राइमरी वन से और अभी तक सेकेंडरी टू में है। हमेशा उसको लीडर बनाया जाता है स्कूल से, मतलब बचपन से ही चीज हो जाती है।
वेरी अथॉरिटेटिव, वेरी गुस्टिव, अब बहुत ही शातिरिक होता है वो व्यक्ति।
हम्म।
सर डिप्लोमेटिक होना मतलब क्या, कैसा होगा?
डिप्लोमेटिक होना कैसा होगा?
डुअल पर्सनैलिटी।
किस मौके पे क्या बात कहनी है उसको अच्छे से पता होता है।
आप कहाँ रहते हैं?
हाँ सर सूरत में।
सूरत का ली-, सूरत का लीडर कौन सा है? ये दीपिका जी भी तो सूरत ही रहती है। सूरत का लीडर कौन सा है?
हाँ।
इसे दोस्ती कर लो, ये दीपिका जी भी सूरत रहती हैं।
नहीं मालूम सर। <laughs>
सूरत का लीडर नहीं पता आपको?
जी सर। नहीं सर मुझे नहीं मालूम।
चलो सूरत का जो भी पॉलिटिशियन हो उसको ढूंढ लेना, वो उसको जाके एक बार मिलना, ऊपर चलेगा हाई डिप्लोमेटिक कैसा होता है।
सर मेरे हस्बैंड का टेंथ हाउस में Rahu है <laughs> और गुरु भी बैठा हुआ है, इसीलिए मैंने पूछा।
पॉलिटिक्स से मजा आता है उन्हें।
वो जाने की कोशिश कर रहा है, वो बैंक में जॉब करते हैं तो बैंक में ही कह रहे हैं कि जाता हूँ जाता हूँ, मैं उनको रोक रही हूँ कि नहीं टाइम वैसे ही नहीं देते और टाइम नहीं देंगे।
ठीक है, आपको मिल गया रिजल्ट, चलो आगे बढ़ते हैं।
सर तो डिप्लोमेटिक है नहीं क्या सर?
मिल गया आंसर। अरे
डुअल पर्सनैलिटी होता है।
चालाकी से घुमा फिरा के बात करना, चालाकी से घुमा फिरा के बात करना, अपनी बात निकलवा लेना।
हम्म।
ठीक sir.
Rahu, Rahu bring lot of success in life. Rahu कम समय में ज्यादा देना Rahu. और यही Rahu जब अच्छा काम नहीं कर रहा हो, तकलीफ का कारक हो, तो लाइलाज बीमारियां देना। ठीक है, Rahu जेल कारागार का साथी Rahu, कारावास Rahu, तकलीफ, दर्द, गरीबी, लीगल एक्शंस, लीगल समस्याएं, डिप्रेशन, जिंदगी में हर पड़ाव पे तकलीफ, हर्डल, ऑब्स्टिकल्स Rahu. इसको बोलते हैं पितृ, पितरों की ब्लेसिंग्स का मिसिंग होना, पितरों की ब्लेसिंग्स Rahu. और जिसके पितरों की ब्लेसिंग्स में दिक्कत होती है वहां पे इंसान की ग्रोथ रुक जाती है, वंश रुक जाता है, तकलीफ बढ़ जाती है। जिसके घर के साउथ वेस्ट में तकलीफ होती है उस घर में पैदा हुए जन्म हुए बच्चों के बाय डिफॉल्ट पति में पितृदोष आता है।
और ये मेरा आजमाया हुआ करके देख लेना,
हमें कैसे पता लगेगा साउथ वेस्ट में प्रॉब्लम है?
चल जाएगा। अभी तो शुरुआत है,
अच्छा
सर Rahu अगर वृषभ राशि में पंचम भाव में है तो भी पितृदोष है।
चल जाएगा। अरे अरे ये नहीं कर रहे अभी, रुक जाओ रुक जाओ, <laughs> ये नहीं कर रहे अभी,
नहीं सर, आप कह रहे थे पितृदोष है, लेकिन वो सेकंड राशि में आया यानी कि उच्च का होके बैठा है, तो वो मैं पूछ रही थी।
सर अभी एक बार।
अभी रुक जाओ, अभी इन सब चीजों में रुक जाओ। मैं आपको कुछ बता रही हूँ, अपने से रिलेट मत करो।
ओके
अगर आपको मैं एक बात बताऊं, अगर आप अपनी अपने से रिलेट करते रहोगे तो आप मेरी बातों को भूल जाओगे, छोड़ दोगे इसको, नहीं पकड़
सर आपने एक
सर मैं
पाओगे।
सेंटेंस बोला था कि आप,
रिलेट नहीं कर रही, अपनी नहीं देख रही कुंडली, मैं एग्जाम्पल
हाँ, अभी रुक जाओ,
सर आपने एक सेंटेंस बोला था कि वो
पूछ रही थी।
अभी करता हूँ।
समय के हिसाब से सात्विक, तामसिक और राजसी हो जाता है, ये वाला सेंटेंस समझा दीजिए बस।
ये सीखने की रखो ज्यादा, हर एक कोई बोलेगा तो सीखोगे कब?
समय के हिसाब से राजसिक तामसिक मतलब डिप्लोमेटिक इंसान क्या होता है?
ओके,
गरीब के घर में गया तो सात्विक, राजा के घर में गया तो राजसिक,
ओके, राजसी, हाँ,
और मौत बस्ती में गया तो तामसिक।
ओके,
मौका परस्त,
समय के अनुसार परिवर्तन,
ठीक है,
मौका परस्त हो जाएगा।
Rahu इल्यूजन,
क्यों?
ठीक। Rahu, Rahu तकलीफ होगा, तकलीफ होगा तो इंसान धर्म की तरफ भागने की कोशिश करेगा, क्योंकि इंसान तकलीफ में धर्म की तरफ ही भागता है। Rahu जो है ब्याह भी कहलाता है। ब्याह से मतलब शादी का कारक, शादी, ब्याह मतलब ब्याह, राइट, शादी।
हाँ हाँ शादी।
Rahu की दशा में बहुत बार ब्याह होता है, in spite of the fact that कि उसका कोई योग ना बना हो, तब भी वो ब्याह बन जाता है, शौक ब्याह का कारक भी बनता है। Rahu सेपरेशन का कारक भी है, Rahu डाइवर्सिटी का कारक भी है, Rahu मल्टी रिलेशन का कारक भी है, Rahu लिव इन का कारक भी है, ठीक। Rahu क्या बोलते हैं, वर्सेटाइल है, ठीक, बहुत चीजों को इकट्ठे लेके चलता है। Rahu आंखों में धूल भी है, लोग छल कपट करते हैं, आंखों में धूल, षड्यंत्र, चालबाज। And at the same time Rahu is very powerful, administrative and prosperous also. Rahu alcohol भी है, दारू, दारू की मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्ट्स, फिल्म भी दुनिया, क्योंकि सारी इल्यूजन है। पॉलिटिशियन इल्यूजन है, शेयर मार्केट इल्यूजन है, ये Rahu के प्रोफेशन भी है। Rahu इट्स लाइक जैसे थेरेपिस्ट होता है ना, फिजियोथेरेपिस्ट, मतलब uh, हिंदी में क्या बोलते हैं, जो एक्सरसाइज करवाते हैं, मसाज करवाते हैं, वो हमारा पेन निकाल रहे होते हैं। कौन सा पेन? जो अंदरूनी पेन है, ठीक है, वो अंदरूनी पेन को फिजियोथेरेपिस्ट निकालता है, वो Rahu है, क्योंकि दिख नहीं रहा ना, विजिबल नहीं है, बट पेन है, विजिबल नहीं है। डॉक्टर के पास जाओगे वो एक्सरे के अंदर पेन नहीं आएगा, टूट फूट भी नहीं आएगी, पेन है। Physiotherapy, hotel worker, auto parts, venture capitalist, all Rahu. Rahu criminal tendencies, murder, accident, homosexuality, lesbian, multisexuality, सब Rahu. स्किन की डिसीज, अलाइनमेंट की इश्यूज, सुसाइडियल टेंडेंसीज, हकलाना, स्टैमरिंग, सडन मृत्यु, सडन एक्टिविटी होना, गैस्ट्राइटिस की प्रॉब्लम होना। Rahu फैलाव करता है, कैंसर फैलाव है, कैंसर बॉडी के अंदर सेल है वो जब डिफेक्ट होने शुरू होता है तो बढ़ते चले जाते हैं, कैंसर का रूप ले लेता है। Rahu का योगदान, बड़ी बीमारियों में Rahu का योगदान। Rahu की जो चीजें होती हैं वो शनि वर्ग ही होती हैं। तेल, सरसों का तेल, काली चीजें, काली वस्तुएं, गहरे नीले रंग की वस्तुएं, गहरी गहरे नीले रंग की चीजें, उनके कपड़े, दालें, फूल, ब्लू फ्यूल, ये सब Rahu की चीजें हैं। कोकोनट, रेडिश, मूली को बोलते हैं, मूली को रेडिश बोलते हैं ना, मूली,
Yes sir.
हाँ।
Yes sir.
Electric gadgets, chimney, ठीक, तलवार, स्वॉर्ड, सेक्रीफाइसिंग एनिमल्स या sacrificing a soul, sacrificing a soul, Rahu.
मीट, मीट मांस मच्छी, Rahu.
ಸಣ್ಣ
एक किसका अनिता जी, ठीक। आ, नारियल होता है, नारियल पक्का वो जिसके ऊपर जो पानी वाला नारियल होता है, जिसके ऊपर जटाई होती है, जटाव वाला नारियल। अगर Rahu का उतारा कैसे किया जाता है, एक नारियल लिया पूरा, Rahu का उतारा कैसे किया जाता है ये थोड़ा ध्यान से समझना। नारियल जटाव वाला नारियल लिया, माथे के आगे लगाया एंटी क्लॉकवाइज, एक दो तीन, इस तरह से सात बार उतार के पानी में छोड़ दिया जाता है। Rahu की मंत्र की चैंटिंग करते हुए ये Rahu का उतारा होता है। अगर एक क्लॉकवाइज हो जाएगा तो Rahu वापस चढ़ जाएगा। ये बहुत ध्यान से किया जाता है, ठीक। तो कोकोनट जटाव वाला, ब्लैंकेट कंबल Rahu, कंबल का दान लोग करते हैं ना, इसलिए Rahu का दान है वो। बहुत लोग डोनेट करते हैं कंबल, उनको ये नहीं पता होता वो Rahu का दान कर रहे हैं, और अच्छा होता है उनके लिए, फायदा हो जाता है उनको, क्योंकि Rahu का दान कर रहे होते हैं वो कंबल। Rahu जो है हमारी मैटरनल ग्रैंड मदर को रिप्रेजेंट करता है। क्या मतलब हुआ मैटरनल ग्रैंड मदर?
नानी।
नानी, नानी, हमारी नानी माँ। आप
तो जो रेडिश, रेडिश जमादार को देनी चाहिए कि मंदिर में भी डोनेट कर सकते हैं?
जमादार Rahu है, Rahu को दे दो जी।
तो उन्हीं को देना चाहिए। ओके।
पेरेंटल ग्रैंड फादर क्या मतलब हुआ? दादाजी।
नाना जी।
पेरेंटल ग्रैंड फादर ना, नाना जी या दादाजी?
नहीं सर, दादाजी हुआ मैटरनल
दादाजी,
दादाजी हुआ।
ग्रैंडफादर, फिर नाना हुआ।
यस दादाजी। मैटरनल इज माता की तरफ, पैटर्नल इज पिता की तरफ। तो हमारी नानी और हमारे दादा Rahu, इनलॉज Rahu, सीढ़ियां Rahu, लंबी बीमारी तकलीफ Rahu, multi marriage Rahu, separation, dissatisfaction, झूठ बोलना, मक्कारी और इल्यूजन क्रिएट होना, जैसे सबके वीडियो बंद हो गए Rahu. अपने अपने वीडियो खोल के रखें, Rahu उज्जवल रहेगा आपका।
सोना जी, जयविन जी, प्रवीण जी, पंकज जी, रितु जी, अपने अपने वीडियो खोलें। ज्योति जी, सब अपने वीडियो खोलें। Unnatural sex Rahu, death Rahu, हाथी, घोड़ा, गधा, उल्लू Rahu, भूरे रंग के पशु पक्षी Rahu, मांस, शराब, गुटखा, तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट सब Rahu. इस प्रकार के जितने भी सेव, सेवन करने वाले पदार्थ आते हैं सब Rahu, ठीक, सब Rahu को रिप्रेजेंट करते हैं। जितने भी कार्य जिसके अंदर से ऐसी कोई चीज जिसके अंदर से एक अलग से महक आती है, मतलब it's like बदबू आल्सो Rahu, ठीक। जादू, मैजिक शो, जादूगर
Rahu.
Rahu, क्योंकि इल्यूजन है ना, जादूगर इल्यूजन है Rahu, ठीक। Rahu की जो जड़ होती है वो होती है आ, नागर मोत, ना, नागर मोत की जड़, नागर मोत की जड़ जो है Rahu की जड़ होती है। और Rahu जो है शराब की दुकान, जुए के अड्डे, कूड़े के ढेर, ऐसे जो संस्था, ऐसी जो जगह होती है वो Rahu की स्थायी जगह होती है, स्थायी एरिया Rahu का कहलाता है वो। Rahu जो है इंसान को पागलपन, हिचकी, नकारात्मक ऊर्जाएं, जादू टोना, ठीक, ये जो चीजें हैं ये Rahu के दायरे में आती हैं, सारी सब Rahu के दायरे में आती हैं। इंसान का बेवजह पीड़ित हो जाना, जादू टोना या तकलीफ ऐसी जो लाइलाज टाइप जो हो जाए, जो समझ में भी ना आए, Rahu. धोखाधड़ी, छल, कपट Rahu के दायरे में आती है। बुरी आदतें, पागलपन का दौरा पड़ना, सब Rahu के दायरे में आती है। कानून से संबंधित कार्य Rahu. Rahu बहुत बड़ा सेवक भी है, क्योंकि Rahu शनि वर्ग का है और शनि सेवक है। Rahu बहुत बड़ा सेवक भी है।
Rahu इतना बड़ा सेवक है, अगर वो सेवा में जुट जाए इंसान तो उससे बड़ा सेवक नहीं मिलेगा, क्योंकि शनि सेवा और Rahu से दो कदम आगे। Rahu Rahu का जो रुद्राक्ष है वो आठ मुखी रुद्राक्ष Rahu का है। ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम सा राहवे नमः। ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम सा राहवे नमः, Rahu का मंत्र है। Rahu का धार्मिक दृष्टि से बहुत बड़ा महत्व है। Rahu का धार्मिक दृष्टि से बहुत बड़ा महत्व है, क्योंकि Rahu एक ऐसा राक्षस था जिसने अमृत ग्रहण किया है, इसलिए वो आज, इसलिए वो अमर है, इसलिए उसका धार्मिक दृष्टि से भी बहुत बड़ा महत्व है Rahu का। और Rahu हमारी, क्योंकि हमारी अपनी प्रारब्ध है, इसलिए उसका बहुत इंपॉर्टेंस है। Rahu अगर अच्छा नहीं कर रहा है किसी को, बहुत इजी काम, पितरों की सेवा। हर महीने एक अमावस आती है, हर महीने की अमावस आती है। अमावस को इंसान पितरों के लिए एक पूर्ण थाली निकाले, पक्की रोटी बनाए, मतलब पूरी कचौरी बनाए और पूजा पाठ करे, पितरों की आराधना करे और किसी व्यक्ति को दान में दे दे, यानी कि उनको खिला दे। हर महीने एक अमावस आती है, उस अमावस को पितरों के नाम पे आ, पक्का खाना बना के किसी व्यक्ति को, जरूरतमंद को खिलाए,
सर क्लीनर वगैरह को दे सकते हैं?
जरूरतमंद को खिलाए, चाहे वो क्लीनर हो चाहे कोई भी हो, पितरों का काम। दूसरा, माता सरस्वती की रेगुलर आराधना, माता दुर्गा की रेगुलर आराधना। जल बहते पानी में गोला, वो क्या बता, नारियल, नारियल का, नारियल को
नारियल,
सब पानी वाला नारियल।
पानी वाला, जटा वाला नारियल, बहते पानी में उसको बहा देना।
जटा वाला।
पक्षियों को दाना डालना और मांस मदिरा शराब का इस्तेमाल नहीं करना। अपने घर के आसपास गंदा पानी, गंदगी को जमा होने नहीं देना। अपने घर के आसपास जो कुत्ते होते हैं गली के, उनको कुछ खिलाना, मतलब बिस्कुट खिलाए। आजकल तो पेडिग्री के वेज नॉन वेज दोनों वो आते हैं, बिस्कुट आते हैं, उनको खिला सकते हैं, उनको दे सकते हैं।
ब्राह्मण को शनिवार को दोपहर के टाइम दान देना, शनिवार को दोपहर के टाइम ब्राह्मण को दान देना, शनि मंदिर जाके शनि भगवान की आराधना करना, भैरव मंदिर पे दारू दान देना, Rahu के कारक आते हैं। ब्लैक काली दाल और कंबल, काले और वस्त्र, ये सब चीजें Rahu के अंदर आती हैं, तो इसका दान दिया जा सकता है। आई थिंक ये मोटा मोटा मैं Rahu, I have covered all everything with respect to Rahu.
Sir electronics चीजें भी दान दे सकते हैं?
सर
घर में किसी प्रकार का खराब इलेक्ट्रॉनिक्स का रखा होना Rahu को बल देना है, बल देना है,
खराब करना। हम्म।
तो दान भी कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक चीजों का।
मतलब खराब करना हो, होगा ना उसका।
Rahu अगर खराब है तो इलेक्ट्रॉनिक्स का दान दिया जा सकता है।
तो किधर, मंदिर में ही?
आईफोन 14 दे,
<laughs>
बढ़िया,
पंडित जी की चांदी।
नहीं, इलेक्ट्रॉनिक तो आती है ना।
लेटेस्ट, लेटेस्ट Rahu
लेटेस्ट रहो।
नहीं, जैसे ट्यूब लाइट्स वगैरह, बल्ब वगैरह, ये सब चीजें।
जी दे सकते हैं, दे सकते हैं, यस।
हम्म।
घर के अंदर पुरानी चीजों को रखा ना, पुरानी खराब चीजों को रखा होना, पुरानी खराब चीजों को रखा होना Rahu, ठीक।
सर अगर जिस
Rahu इज अति बुद्धिमान, अति छलकपट, वायरस का बनाना, उल्टी बुद्धि चलना। Rahu और बुध दोनों की जोड़ी सोने पे सुहागा। कैसे? बुध बुद्धिमान और Rahu साथ में आ गया अति बुद्धिमान।
तेज बुद्धि, तेज बुद्धि।
तो ये जितने भी वो होते हैं ना क्रैकर्स, क्या बोलते हैं, हैकर्स, नॉट क्रैकर, हैकर्स,
हम्म। हम्म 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 हम्म।
हैकर्स।
है ना, Rahu बुध। और जितने भी मन दिमाग से बिल्कुल डंप हो जाते हैं ना, मतलब पागल जैसे हरकतें या डंप, वो भी इट गोज टू एक्सट्रीम, इधर दैट वे और this way, it goes to extreme, no mid way, ठीक।
हम्म। ओके।
Rahu और, अ, केतु, अ, सॉरी, Rahu और बुध की जोड़ी बहुत खतरनाक होती है। अगर ऐसी जोड़ी मिल जाए और आपको बच्चा मिल जाए, उसको आईटी में डाल दो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में डाल दो, बढ़िया करेगा। कहीं पे भी बैठो, किसी भाव में बैठो, कहीं बैठो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में डाल दो उसको, ठीक, वो Rahu है। Yes, Rahu is completed.